Hey guys so 2023 start हो चुका है और उसका जो फर्स्ट एडवेंचर है वो ऑलरेडी मैंने यहाँ पर कर लिया एंड it was amazing. लेकिन इस एडवेंचर के बारे में मे बी नेक्स्ट व्लॉग के अंदर हम बात करेंगे। आज मैं बेसिकली इस व्लॉग के अंदर ये टॉकिंग व्लॉग बनाने वाला हूँ, जहाँ पर मैं आपसे थोड़ी सी मेरी जो LIFE STORY है वो शेयर करूंगा, जिसको लेके मैं काफ़ी प्राइवेट रहता हूँ और मेरे को वैसे इतना शेयर करना पसंद भी नहीं है। लेकिन आई थिंक मे बी, uh, मेरी जो स्टोरी है वो सुन के हो सकता है आप में से काफ़ी लोग रिलेट कर पाए, मे बी उससे आपको कुछ हेल्प मिले या कुछ मोटिवेशन जो है यहाँ पर मिले। uh, तो ये सोच के मैं आपसे आज शेयर करूंगा। And if you like it, अगर आपको लगता है ऐसे मैं अपने एक्सपीरियंस या व्यू पॉइंट चीज़ों के ऊपर शेयर करूं, मैं क्या सोचता हूं, तो मेरे को बताना, I will definitely do that. तो सबसे पहले बात करते हैं कि अभी जो मैं लाइफस्टाइल जी रहा हूँ, जैसे अभी मैं क्या कर रहा हूँ कि आई कीप, मैं कहीं पर भी ट्रैवल कर लेता हूँ, मैं कहीं पर भी मतलब I try new stuff, adventure sports वगैरह ये सारी चीज़ें करता रहता हूँ। तो करने का मेन रीज़न क्या है, मतलब मैं करना क्या चाह रहा हूँ, तो थोड़ा सा आपको मैं आइडिया देता हूँ कि इस डिसीजन के ऊपर मैं इसलिए आया क्योंकि आ, मेरी अगर आप लाइफ देखोगे ना, पूरी लाइफ मैंने काम ही किया है। क्योंकि अर्ली डेज़ के अंदर जब छोटा था तो उस टाइम पे क्या था कि फैमिली वेल ऑफ थी, लेकिन उसके बाद फिर काफ़ी बिजनेस लॉसेज यहाँ पर हो गए, पार्टनर्स ने डिच कर दिया, ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें हुई थी, जिसके कारण हमारे ऊपर काफ़ी ज़्यादा बड़ा बर्डन हो गया था डेट का, कि हमको पैसे पे बैक करने थे। एंड मैं और मेरे ब्रदर जो हैं, हम दोनों के दोनों छोटे थे उस टाइम पे, तो वो एक काफ़ी टफ फेज था, क्योंकि जब वो झटका लगा था तो इतना बुरा झटका था कि बिल्कुल ही सब कुछ खत्म हो गया था। हमारा जो घर था वो हमको सेल करना पड़ा, whatever we had we had to sell it. And uh, इतनी बुरी हालत थी कि स्कूल भी जाते थे तो वहाँ पर फ़ीस पे करने के पैसे नहीं होते थे। एट टाइम्स uh, पूरी क्लास के बीच में आपको बुलाया जाता था प्रिंसिपल के ऑफिस कि आपकी फ़ी पे नहीं हुई है, और वो बहुत एम्बेरसिंग मोमेंट होता है। I am sure आप में से काफ़ी लोग रिलेट कर पा रहे होंगे। तो, uh, तो वो होता था। घर में कई बार इलेक्ट्रिसिटी कट हो जाती थी, पानी तक कट हो जाता था, ऐसी हालत हो जाती थी। कई बार खाने के लिए भी पैसे नहीं होते थे कि फूड बाय कर पाए यहाँ पर। तो ऐसी बुरी सिचुएशन थी। एंड जब ये बुरी सिचुएशन थी तो जो मेरे फ्रेंड्स थे आसपास वो सबके सब ऐसे थे, they were born with silver spoon या कुछ क्वेश्चन तो था कि लाइफ में कुछ भी करना है तो घर वालों की बैकिंग है, तुम लाइफ में चीज़ों को ट्राई कर सकते हो, पॉकेट money वगैरह उनको मिलती थी। आई वी हैड नथिंग, तो सब कुछ जो करना था अपने बलबूते पे करना था। इसलिए अर्ली एज से ये हो गया था कि यार लाइफ में पैसे कमाने हैं यार, मतलब कैसे करें क्या करें। और उस टाइम पे तो समझ में भी नहीं आता ना, आप यंग होते हो, क्या करें क्या कर सकता हूँ, कोई भी चीज़ करनी है तो उसमें कुछ ना कुछ पैसे चाहिए, कुछ सीखना है तो उस, उसके लिए पैसे चाहिए, वो पैसे का जुगाड़ करना मुश्किल बात, कैसे करो आप, तो ऑप्शन ही नहीं, जीरो जीरो रुपीज़ से आपको चीज़ें करनी है। तो इसलिए हमने नई नई चीज़ें जो हैं वी स्टार्टेड अर्ली की काम किसी तरह से करें। I remember मेरा पहला जो जॉब था वो मैंने एक शॉप के अंदर किया था। It was a mobile shop जहाँ पर आप गेम्स को जो है उसकी सीडी वगैरह राइट करना और ये म्यूज़िक राइट करना, तो ये वाला काम मैं करता था उसके अंदर। And I use to enjoy it क्योंकि मेरे को गेमिंग का काफ़ी शौक था, तो इस बहाने नए गेम्स खेलने को मिल जाते थे। लेकिन वो मेरा फर्स्ट जॉब था जब मैं स्कूल के अंदर था, एंड ये मैं समर वेकेशन विंटर वेकेशन के अंदर करता था। और मेरी जो फर्स्ट सैलरी आई थी ना वो थी फाइव हंड्रेड रुपीज़ की, जिसको लेके मैं बड़ा हैप्पी था। तो that was my first job. लेकिन उसके बाद मैं रुका नहीं, मैं अलग अलग चीज़ों को ट्राई करता रहा, बहुत जगह फेल हुआ, बहुत चीज़ें ट्राई करी यार, बहुत जगह फेल हुआ, चीज़ें वर्कआउट नहीं करी, but I kept on trying, I didn't give up. And eventually धीरे धीरे करके आ, हमने अपने बलबूते पे अपना पूरा जो है चीज़ें बनाई। दोनों ने इतनी मेहनत करके काम किया कि इवेंचुअली हमारा जो, हमको जो पैसे पे बैक करने थे which was a huge amount हमने फाइनली वो पे बैक किया एंड वो बहुत बड़ा दिन था हमारे लिए जब हमने सब वो कंप्लीट कर लिया। बिकॉज़ बचपन में मेरे साथ सबसे हॉरिफिक इंसिडेंट ये होता था कि घर पे लोग आते थे बोलने के लिए कि आप लोगों को पैसे पे करने हमारे। तो इस तरह की चीज़ें होती थी मेरे साथ। मतलब घर पे आप छोटे हो, आपको आके लोग ये बोल रहे हैं कि पैसे पे करने, पैसे पे करने। ओह तो बड़ा <laughs> टफ टाइम था। But now it's it's over तो अब हुआ ये कि जब ये चीज़ चालू हुई ना तो क्या हुआ कि अब पैसा कमाना था। तो वो ड्राइव बहुत थी कि यार पैसा कमाना है, पैसा कमाना है, मेहनत करके पैसा कमाना है। तो करना स्टार्ट किया नई नई चीज़ें ट्राई करी फेल हुए, सारी चीज़ें हुई एंड इवेंचुअली जब चीज़ें वर्कआउट करने लग गई एंड uh, पैसे कमाना चालू कर दिया क्योंकि ट्रस्ट मी यार मतलब लाइफ में ना इतना ट्राई किया, कई बार तो ऐसा लगता था कि यार कुछ कर ही नहीं पाएंगे ज़िंदगी में। ये लगता था कि भाई मैं कभी सक्सेसफुल नहीं हो पाऊंगा, शायद कभी डेट को पे बैक नहीं कर पाएंगे, कभी कुछ कर नहीं पाएंगे। लेकिन इवेंचुअली यार अगर आप हार्ड मतलब ट्राई करते रहो ना यार, कभी गिव अप नहीं करो, तो कहीं ना कहीं चीज़ें you never know एकदम से वर्कआउट करेंगे। जो वर्कआउट करेंगे तुमको समझ में नहीं आएगा और तुम्हारे सामने चीज़ें एकदम से चेंज हो जाएंगी। मेरे साथ भी यही हुआ था, मैं खुद बिलीव नहीं कर पा रहा था कि फाइनली चीज़ें चेंज हो रही, क्योंकि इतनी बार फेल हो गया था, इतनी बार फेल हो गया था कि ऐसा लगता था कि यार फेल होने के लिए अपन बने, लेकिन वो इवेंचुअली हुआ। तो आपके साथ भी कभी हो रहा है ना, डोंट गिव अप। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं लाइफ का लेसन बता रहा हूँ, कितना ही फेल हो जाओ ना, गिव अप मत करना, ट्राई करते रहो, करते रहो, करते, एक दिन होगा ज़रूर जब सारी चीज़ें चेंज हो जाएंगी। तो जब ये चीज़ हुई तो उसके बाद फिर यार ये हो गया कि एक फिर आदत सी बन गई। आदत ये बन गई कि यार अब ठीक है पैसा कमा रहे तो और पैसा कमाना है, और बेटर चीज़ें करनी है, बेटर कार लेनी है, बेटर घर लेना है, लाइफस्टाइल में और चीज़ें करनी है। एंड देन आई रियलाइज कि यार ये पैसे की जो भूख है ना, ये मतलब कभी ख़त्म नहीं होती है। पैसा कमाना एक ऐसा नशा है जिसका कोई एंड नहीं होता। जितना भी पैसा कमा लो हमेशा ये रहता है कि और पैसा आप यहाँ पर कमाओ। एंड मैं उसी चीज़ में लग गया। अब मेरा अगर आप रूटीन देखोगे तो पिछले कुछ सालों से ऐसा था कि I used to wake up, I used to work, I used to eat and sleep, that's it. उठो, काम करो, खाओ, सो जाओ, ये मेरा रूटीन था। मैं बिल्कुल कट ऑफ हो गया, मैं अपने फ्रेंड से नहीं मिलता था, मैं बात नहीं करता था। In fact if they used to call me तो मैं गोस्ट करता था कॉल्स को। तो बस मैं पूरा काम में लग गया था कि I just need to work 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 work, and वो मैं करता रहा, करता रहा, करता रहा। Monetary wise it was good because I was earning good, लेकिन उसके कारण बहुत सारी चीज़ें मैं लाइफ के अंदर कॉम्प्रोमाइज़ भी कर रहा था। एंड ये रियलाइजेशन जाके मेरे को 2021 के अंदर हुआ, क्योंकि 2021 के अंदर आ, आ, मैं एक्सरसाइज वगैरह भी नहीं कर रहा था, तो थोड़ा अनहेल्दी हो गया था। मैंने काफ़ी वेट जो है पुट ऑन कर लिया था एंड थोड़े से हेल्थ इश्यूज आने भी चालू वहाँ पर हो गए थे। एंड uh, दूसरी चीज़ ये हुई कि uh, मेरे जो फादर थे उनको डिटेक्ट हुआ कैंसर ट्यूमर, तो वो एक बहुत शॉकिंग एकदम से न्यूज़ हमारे लिए थी। एंड वो जो पूरा फेज़ था that was a really tough time, जिसको लेके मैं इतना वोकल रहा नहीं था, लेकिन वो बहुत टफ पीरियड था। रिलेशनशिप रिलेशनशिप्स को लेके भी ट्वेंटी ट्वेंटी वन का थोड़ा सा टाइम है जो थोड़ा सा रॉकी मेरे लिए यहाँ पर रहा था। तो बहुत सारी चीज़ें यार लाइफ में, मतलब lot of shit was happening. लेकिन uh, उसी टाइम पे फिर मैंने जब ये फादर वाला इंसिडेंट हुआ, सब कुछ हुआ इन ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अंदर, देन आई रियलाइज कि यार कि मेरे को लाइफ के अंदर चीज़ें चेंज करनी पड़ेंगी। मतलब मैं सिर्फ पैसे कमाने के चक्कर में मैं जो बेसिक चीज़ है लाइफ के अंदर वो भूल गया कि लाइफ को एंजॉय करना। आपको याद है वो टाइम जब आप मे बी पाँच साल के थे, सात सात या आठ साल के थे, तब एक्चुअली में आप लाइफ को एंजॉय करते थे, आप क्यूरियस थे, आप बाहर जाते थे, आप नई चीज़ों को ट्राई करते थे, आप गिरते थे, पड़ते थे, टूटते थे, लेकिन फिर खड़े हो जाते थे, लेकिन आप क्यूरियस थे, नई नई चीज़ों को ट्राई करना चाहते थे। लेकिन उस तरह की हैप्पीनेस जो है अब हम यहाँ पर कहीं पर भी एक्सप्लोर नहीं करते। हमारा एक रूटीन बन जाता है और वही रूटीन के बीच में हम घूमते रहते हैं और वही सारी चीज़ें यहाँ पर हो जाती हैं। And before we know it हमारा जो लाइफ का टाइमर है it runs out. यही तो चीज़ है। अभी अगर आप देखोगे होता क्या है, बेटर स्कूल में जाना है, ठीक है, उसके लिए मेहनत करी। स्कूल में जैसे आप अच्छे कॉलेज में जाना है उसके लिए मेहनत करो। कॉलेज में आके अच्छी जॉब लेके आना है, अच्छी जॉब आगे चलो बढ़िया, अब और अच्छी जॉब करनी है क्योंकि और प्रोग्रेस करनी है, ठीक है। शादी कर ली, अब और रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई तो और पैसे कमाने तो और मेहनत करो। बच्चे हो गए तो उनकी नीड्स है भाई, और पैसे कमाने और पैसे कमाओ, और पूरी ज़िंदगी आप पैसे कमाते कमाते लग जाते हो। जब से आपका स्कूल स्टार्ट होता है छोटे बचपन से आप वही करते रहते हो और in the end before you know it आपकी लाइफ का जो टाइमर है it runs out. तो इसी कारण मेरे को ये चीज़ लगी कि यार पैसे कमाना बुरा नहीं है, अपनी फैमिली को प्रोवाइड करना बुरा नहीं है, it's important, you should do it, लेकिन लाइफ को एंजॉय नहीं करना वो एक बुरी चीज़ है। क्योंकि अगर आप पैसे कमा रहे हो, सारी चीज़ें कर रहे हो, और अगर आप लाइफ को एंजॉय नहीं कर रहे हो, नई चीज़ें ट्राई नहीं कर रहे हो, तो उसका क्या सेंस है। And that is what I realise कि यार मेरे को पैसे के पीछे नहीं भागना है, इतना कमा लो या इतना करते रहो कि यार तुम्हारा रेगुलर इनकम जो है वो वहाँ पर आ जाए ताकि तुम चीज़ों को कर पाओ, अपनी फैमिली को जो है जैसे I take care of my parents, तो वो सारी चीज़ें आप सपोर्ट कर पाओ, लेकिन आप लाइफ के अंदर चीज़ों को जी पाओ, आप चीज़ें मतलब कर पाओ, you go out and you have fun. इसलिए मैंने ये डिसाइड किया कि मैं जो है जो भी चीज़ मैं करना चाहता था लाइफ में, मतलब मेरे को जो भी चीज़ मैं नहीं कर पाया और मुझे लगता था मैं कभी नहीं करूँगा, आज की डेट में मैंने ये डिसाइड कर लिया कि I just want to do it as long as it makes me happy. तो मैं नई नई जगह ट्रैवल करता हूँ, आई ट्राई न्यू स्टफ। आज की डेट में मेरे को कोई भी चीज़ दिखती है और मेरे को लगता है ना कि मुझे नहीं करना चाहिए तो मैं उसको करता हूँ कि मैं करूँगा। तो मेरे को जो भी चीज़ लगती है no I won't do it, आज की डेट में मैं करता हूँ। और आज की डेट में जो भी चीज़ें मैं कर रहा हूँ मैं कभी लाइफ में इमेजिन भी नहीं कर सकता था कि मैं करूँगा। एंड मतलब मेरे लिए चीज़ें बहुत ट्रांसफॉर्म हो गई हैं। मैंने सर्फिंग करी, मैंने स्कूबा डाइविंग करी है, हंड्रेड डाइव्स करी हैं, मतलब स्नेक, शार्क्स, ये सारी की सारी चीज़ें जो मैं एकदम क्लोज मैंने एकदम सामने से देखी हैं। आ, आ, मैंने रेस्क्यू किया है लोगों को डाइविंग के अंदर जहाँ पर उनकी ऑक्सीजन रन आउट कर गई थी। तो इतनी सारी चीज़ें यहाँ पर करी है, जिप लाइनिंग करी, आ, और भी बहुत सारे एडवेंचर जो यहाँ पर करें। तो इतने सारे लाइफ के एक्सपीरियंस, मतलब एक्चुअली में अब मैं वर्ल्ड को ट्रैवल करके भी I am seeing things in a different perspective. तो यही एक कारण था uh, मेरा कि मैं इस तरह से लाइफ के अंदर चीज़ों को करना चाहता था, इसलिए मैंने चीज़ों को ट्रांसफॉर्म किया। अब मोस्टली ये है कि अभी I am not married and मेरा भी ऐसा कुछ प्लान भी नहीं है। फिर चेंजेस अगर कल को कुछ होता है तो you never know, I will see. लेकिन शादी को लेके भी I have a different perspective because I feel कि शादी अगर आपको करनी चाहिए you should do it because when when you are ready for it and when you want it, मेरे को वो फील होता है। बट उसका मे बी किसी और वीडियो के अंदर आई शेयर मेरा क्या परस्पेक्टिव है। आ, लेकिन आ, मैं ट्रैवल कर रहा हूँ, लाइफ को एंजॉय कर रहा हूँ, और इसमें भी मेरे को काफ़ी लोगों के क्वेश्चन आते हैं कि यार हमारी फैमिली है, हम मैरिड हैं, हमारे बच्चे हैं, तो यार हम लोग ये नहीं चीज़ कर सकते जो आप कर रहे हो, तो you are wrong in this. मैं बेसिकली ये चीज़ बोल रहा हूँ कि यार लाइफ के अंदर चीज़ों को एंजॉय करो यार, पैसा कमाना ये सारी चीज़ें जो हैं लाइफ में जब एक स्टेज पे पहुंच जाओ ना जहाँ पर आपको लग रहा है, मतलब you need to realise, क्योंकि क्या होता है पैसे की भूख ऐसी होती है कभी रुकती नहीं है, आपके पास इनफ आ जाता है लेकिन उससे भी इनफ आपको चाहिए होता है, क्योंकि हमेशा आपसे कोई बेटर गाड़ी वाला होगा ना, बेटर फोन वाला होगा, बेटर लाइफ वाला होगा, तो वही कॉम्पिटिशन में लगे रहते हैं लोग। नहीं यार, लाइफ को एंजॉय करना सीखो आप। अगर आप मैरिड हो, आपके बच्चे हैं, तो that doesn't mean आप लाइफ को एंजॉय नहीं कर सकते। You can enjoy it with your family, take out your family somewhere, आप कहीं घुमाने के लिए लेके जा सकते हो, किसी इंडिया में कहीं पर लेके चले जाओ, अगर बाहर लेके जा सकते हो, बजट अलाउ करता है वो कर दो, अगर वो बजट भी नहीं अलाउ करता है तो अपनी सिटी के अंदर बाहर कहीं पर लेके जाओ ना, ताकि फैमिली के साथ आप अच्छा टाइम स्पेंड करो, बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करो, एंड वो एक ऐसा टाइम होना चाहिए where you actually enjoy it. तो मेरा बोलने का मतलब यही है बेसिकली कि if you are earning money तो लाइफ का जो फन वाला पार्ट है ना उसको मत मिस आउट करो, and keep on trying new stuff. I think that's also very important. And इस अकॉर्डिंग इसलिए मैं अभी जो नई चीज़ें हैं ये सब की सब ट्राई कर रहा हूँ, and for me it's a very different experience and I am loving it. And मैं एक चीज़ फिर से यहाँ पर बोलना चाहूँगा कि मतलब लाइफ में कितने भी टफ फेजेस आ जाए ना, never give up, keep on trying यार। चाहे तुम्हारे पास तुम्हारे घर वालों का कोई सपोर्ट नहीं हो, चाहे तुम्हारे घर वालों के पास कोई कुशन money नहीं हो जिसको तुम यूज़ करके लाइफ में चीज़ों को कर पाओ, don't give up. अगर तुम्हारे अंदर वो फोकस है ना, डिटर्मिनेशन रखोगे ना, ट्राई करते रहो, फेल हो गए हो गए हो गए, एक दिन होगा जब सब कुछ चेंज हो जाएगा। एंड एक चीज़ मैं खुद के एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूँ, अगर आपकी शुरुआत ही गिर के होती है ना, तो वो इंसान ज़िंदगी में कभी भी जाके आगे गिरेगा ना, उसको गिरने से डर नहीं लगेगा, वो आगे जाके भी गिर सकता है और वापस अपने पैरों पे खड़ा हो सकता है। ये चीज़ है। तो ये ये डिफरेंस होता है एक इंसान के जो गिर के जिसकी स्टार्टिंग होती है और एक इंसान जिसके साथ क्वेश्चन के साथ स्टार्टिंग होती है। ये बहुत बड़ा डिफरेंस है जो मैंने भी देखा है काफ़ी। तो ये है। तो ये ओवरऑल गाइज टॉकिंग व्लॉग है आज का। थोड़ा सा आपको मैंने मेरी जो लाइफ है उसके बारे में दिया, मतलब there is so much stuff life में जो होता है, एंड I am sure हर किसी की लाइफ में स्टोरी होती है, बहुत टफ फेजेस हैं। I am sure मेरे से बहुत टफ फेजेस जो हैं लोगों ने यहाँ पर देखे होंगे, लेकिन ये मेरा छोटा सा लाइफ का एक्सपीरियंस था which has happened. But now I am actually अभी जो मैं लाइफ जी रहा हूँ ना, मतलब आई रियली एंजॉय इट यार, मतलब I am really happy. अभी जो मैं चीज़ें कर रहा हूँ, सब कुछ कर रहा हूँ, it makes me happy and मज़ा आ रहा है। तो ये है, ऐसी और भी व्लॉग्स जो है आपसे मैं शेयर करता रहूँगा, but this is what it is. आपको बताना आपके लाइफ में क्या रहा है, या मतलब आप भी अपनी स्टोरी जो है you can share, या what you what you feel about all this, do let me know. And yeah and अगर आप चाहते हैं ऐसे टॉकिंग व्लॉग और करूँ तो मेरे को बताना। And do like do subscribe अगर आपको ये टॉकिंग व्लॉग जो अच्छे लगे। फर्स्ट टाइम मैंने शेयर किया मेरे लाइफ का एक्सपीरियंस, एंड ऐसे और भी जो है ना मैं शेयर करूँगा, जैसे crypto को लेके मेरा क्या एक्सपीरियंस लिए किया रहा, और लाइफ में क्या क्या चीज़ें थी जहाँ पर चीज़ें हुई, कहाँ कहाँ पर मैंने बड़ी बड़ी मिस्टेक की है। रिलेशनशिप को भी लेके बहुत अच्छी एडवाइस दे सकता हूँ मैं, बहुत रिलेशनशिप में रहा हूँ <laughs> तो उसको लेके बहुत अच्छी एडवाइस दे सकता हूँ मैं, ठीक है, तो वो भी है। तो ये गाइज आज के टॉकिंग ब्लॉग के अंदर, बाकी मिलेंगे हम नेक्स्ट ब्लॉग के अंदर। नेक्स्ट वाला ब्लॉग जरूर देखना, ये वाला फर्स्ट एडवेंचर ऑफ 2023, इसको डेफिनेटली आप देखना, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग के अंदर, तब तक के लिए bye and take care, bye bye.